नमस्कार, मैं रितेश कुमार आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। और सबसे पहले आप सभी आंगनबाड़ी भाई बहनों को हमारे तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी के घर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। तो चलिए सबसे पहले आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को Icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है, जिस लेटर के बारे में आप सभी को जानकारी देने वाला हूँ कि ये लेटर किस प्रकार की है। तो देखिए, जैसे कि इस लेटर को जारी किया गया है आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं के लिए, जिसमें कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को एक पोर्टल के माध्यम से जोड़ा जाएगा, जिसका नाम है e-shram पोर्टल। जैसे कि e-shram पोर्टल क्या है और इसका लाभ किस प्रकार से आप सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को मिलेगा, तो आज के इस वीडियो में इसी की जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। तो आप सभी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और सभी आंगनबाड़ी बहनों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। आपके एक लाइक करने से हमें बहुत ही खुशी मिलती है और हम आपके लिए इस प्रकार की नई नई वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। और जो भी नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि उनको भी इस प्रकार की नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि देखिए, बिहार सरकार Icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है। जैसे कि आप यहाँ पे डेट देख सकते हैं तीन ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, यानी कल ही इस लेटर को जारी किया गया है, जिसकी संचिका संख्या है सत्तावन उनसठ। और जैसे कि e-shram पोर्टल के माध्यम से आप सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को रजिस्ट्रेशन किया जाएगा और इसका जो लाभ है वो आपको भी दिया जाएगा। तो वीडियो में बने रहिए। जैसे कि इस लेटर को जारी करने वाले हैं नोडल पदाधिकारी और सेविका सहायिका स्थापना Icds. तो ये लेटर काफ़ी महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। जैसे कि इस सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी और सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी। देखिए, इस लेटर का जो मुख्य विषय दिया गया है, यहीं से आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिल जाएगी कि ये लेटर किस विषय में है। जैसे कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश के आलोक में असंगठित कामगारों का e-shram पोर्टल पर निबंधन करने के संबंध में, जैसे कि आप सभी को e-shram पोर्टल के माध्यम से निबंधन कराया जाएगा, जिसमें कि e-shram से जो मिलने वाले बेनिफिट्स हैं वो आप सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को भी दिया जाएगा। जैसे कि e-shram पोर्टल क्या है, e-shram पोर्टल के माध्यम से जो लाभार्थी जुड़ेंगे, जैसे कि भारत के अड़तीस करोड़ जो मजदूर हैं उनका रजिस्ट्रेशन e-shram कार्ड के तहत किया जा रहा है और उनको प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सामाजिक योजना और ऐसे बहुत सारे योजनाएं हैं जिस योजना के तहत आपको लाभ दिए जाएंगे।
और जैसे कि महाशय निर्देशानुसार उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का e-shram पोर्टल पर निबंधन हेतु निम्न विवरणी के अनुसार सूचना की आवश्यकता है। यानी आपसे जो भी डिटेल्स हैं e-shram से निबंधन करने हेतु आपसे उसकी डिटेल्स मांगी जा रही है, जो कि आप लोगों का डिटेल्स मांग के आपको e-shram पोर्टल पर निबंधन किया जाएगा। अतः अनुरोध है कि गूगल लिंक, ये जो लिंक है, इस लिंक पर आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिकाओं का डाटा अविलंब अपलोड करें ताकि श्रम संसाधन विभाग बिहार सरकार को ससमय उपलब्ध कराया जा सके। कृपया इसे अति आवश्यक समझा जाए। यानी कि ये जो लेटर है काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका जो डिटेल्स है आप सभी को अपने विभाग में देना होगा, जिससे कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो e-shram पोर्टल के माध्यम से किया जा सके। तो देखिए, जो e-shram पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन होगा उसमें जो फ़ायदे हैं, जैसे कि e-shram पोर्टल के माध्यम से जो भी इसके लाभार्थी हैं उनको अगर किसी दुर्घटना में जो लाभार्थी हैं उनका मृत्यु हो जाता है तो उनको दो लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाएगा, जिससे कि जो भी लाभार्थी हैं उनके परिवार को इससे मदद मिल सके। और अगर आ, किसी भी लाभार्थी को दुर्घटना के तहत विकलांगता हो जाती है, जैसे कि आंशिक या पूर्ण विकलांगता हो जाती है, तो उनके परिवार को एक लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाएगा। और भी इससे जुड़ी बहुत सारी योजनाएं हैं जिससे कि जो भी लाभार्थी हैं उनको इस योजना के तहत लाभ दिया जाएगा। तो आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के लिए भी इस योजना के तहत उनको जोड़ा जाएगा और उनको भी इस प्रकार के जो लाभ हैं उनको दिया जाएगा। तो वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को कैसा लगा? वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने आंगनबाड़ी के अन्य ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में पता चल सके। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।